विक्रम और बेताल ने अपनी यात्रा जारी रखी और जल्द ही वे पांचवें पड़ाव पर पहुंच गए। जब वे पांचवें पड़ाव पर पहुंचे तो बेताल ने एक लड़के को साइकिल पर सवार वहां से गुजरते हुए देखा और विक्रम से साइकिल के बारे में अगली पहेली पूछने का फैसला किया। यह रही तुम्हारी अगली पहेली विक्रम, बेताल ने कहा। पांचवी पहेली, साइकिल और मक्खी। बॉब और मैरी दो दोस्त हैं जो एक खेल खेल रहे हैं। वे दोनों एक गली के दो छोरों से, जो 20 किलोमीटर लंबी है, एक दूसरे से मिलने तक समान गति से एक दूसरे की ओर साइकिल चलाना शुरू करते हैं। हालांकि जैसे ही वे शुरू करते हैं, एक साइकिल के हैंडल बार पर बैठी एक मक्खी सीधे दूसरे साइकिल चालक की ओर उड़ने लगती है। जैसे ही वह दूसरे हैंडल बार के पास पहुंचती है, वह मुड़ती है और वापस चलने लगती है। मक्खी इसी तरह आगे पीछे उड़ती रही जब तक कि दोनों साइकिलें एक दूसरे से नहीं मिल गईं। यदि प्रत्येक साइकिल की निरंतर गति 10 किलोमीटर प्रति घंटा हो और मक्खी 15 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उड़ी हो, तो मक्खी कितनी दूर तक उड़ी? विक्रम अपने मन में गणित करने लगा। बहुत सोचने के बाद उसने कहा कि उत्तर पर पहुंचने में उसे बहुत समय लगेगा। सबसे पहले मुझे बॉब और मैरी के शुरू होने पर हैंडलबार्स के बीच के रास्ते की लंबाई की गणना करने की आवश्यकता होगी। फिर मुझे छोटे रास्तों के लिए इसे बार-बार दोहराना होगा, क्योंकि बॉब और मैरी भी एक दूसरे की ओर बढ़ रहे हैं और दो हैंडल बार के बीच का रास्ता कम हो रहा है। अंत में मुझे आपके प्रश्न के उत्तर तक पहुंचने के लिए इन सभी लंबाई का योग करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत सारी भिन्न-भिन्न लंबाइयों का योग शामिल होगा, जिसे अनंत श्रृंखला का योग कहा जाता है, जो एक बहुत ही जटिल उन्नत गणितीय प्रक्रिया होती है। विक्रम की बात सुनकर बेताल जोर से हंस पड़ा। <laughs> बुद्धिमान लोगों के साथ यही समस्या होती है विक्रम। कई बार एक सरल समाधान उपलब्ध होता है, फिर भी आप समाधान तक पहुंचने के लिए अधिक जटिल मार्ग को चुनते हैं।
इस मामले में भी आप आसानी से मक्खी द्वारा तय की गई दूरी का पता लगा सकते हैं। मैं आपको बताता हूं कैसे। विक्रम ने उससे पूछा कि वह इतना आश्वस्त कैसे हो सकता है। बॉब और मैरी ने एक दूसरे की ओर 20 किलोमीटर की दूरी 15 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करना शुरू किया। वे दोनों उस दूरी के केंद्र पर मिलेंगे जो 10 किलोमीटर की दूरी है और जो एक घंटे में तय होगी। अब मक्खी 15 किलोमीटर प्रति घंटे की निरंतर गति से यात्रा करती है, इसलिए घंटे के अंत में यह 15 किलोमीटर की दूरी तय कर लेगी, ठीक उसी समय जब बॉब और मैरी एक दूसरे के पास पहुंचे होंगे। अतः इस प्रश्न का उत्तर 15 किलोमीटर है। जिस तरह से बेताल ने इस पहेली के बारे में सोचा, उससे विक्रम बहुत प्रभावित होता है। लेकिन चूंकि विक्रम बेताल का सही जवाब नहीं दे पाता, बेताल वहां से उड़ जाता है। विक्रम ने बेताल को पकड़ने के लिए और हरिश्चंद्रगढ़ की अपनी यात्रा जारी रखने के लिए फिर से बेताल का पीछा करना शुरू कर दिया।